Hello friend, free cooking YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। 50 प्लस फ्री कुकिंग कोर्सेज आपको हमारे फ्री कुकिंग चैनल की प्लेलिस्ट में देखने को मिलेंगे। 50 प्लस फ्री कुकिंग कोर्सेज में आज हम फ्रोजन शरबत एंड शेक के कोर्स की तरफ चलते हैं। इस न्यू कोर्स की recipe number one frozen mango shake की रेसिपी आपके साथ शेयर करने आए हैं। जिनके यहाँ पर जल्दी जल्दी गेस्ट या फ्रेंड्स आते रहते हैं, आप उनके लिए पाँच मिनट में ही अलग अलग फ्लेवर में शेक या शरबत बनाकर तैयार कर सकते हैं। पाँच मिनट में ही बनकर तैयार होने वाली शेक की रेसिपी को आप शुरू से आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी के पसंद आने पर रेसिपी को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। इस वीडियो में आगे देखते हैं पाँच मिनट में ही अपने गेस्टों या फ्रेंड्सों के लिए शेक कैसे बनाया जाता है। फ्रेंड्स, जिस मैंगो से मैंगो शेक बनाया जाता है, यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का मैंगो लिया है। इस मैंगो को सफ़ेदा मैंगो भी कहा जाता है। फ्रोजन मैंगो शेक बनाने के लिए यहाँ पर मैंने मैंगो को छीलकर मैंगो के छोटे-छोटे पीस कर दिए हैं। अब मैं मैंगो के पीसीज को मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। मैं ले रही हूँ चीनी। चीनी आप मैंगो पेस्ट बनाते समय या फिर मैंगो पेस्ट से मैंगो शेक बनाते समय भी डाल सकते हैं। फ्रेंड, मैंगो पल्प में कलर और फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ रोज़ सिरप। आप रोज़ सिरप की जगह रूह अफ़ज़ा भी ले सकते हैं। रोज़ सिरप की जगह मार्केट जैसा फ्लेवर देने के लिए आप इसमें मैंगो इमल्सन या फिर मैंगो एसेंस डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं इन सभी इंग्रेडिएंट को मिक्सी में अच्छे तरीके से घुमाकर इन सब का फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करूंगी। ये देखिए फ्रेंड, मिक्सी में घुमाने के बाद मैंगो शेक बनाने के लिए मैंगो पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। रोज़ सिरप को यूज करने से मैंगो पेस्ट में कितना अच्छा कलर बनकर आया है। फ्रेंड्स, अब मैं अपने इस मैंगो के पेस्ट को एक प्लास्टिक के बॉक्स में कर रही हूँ। फ्रेंड, फ्रोजन मैंगो शेक बनाने के लिए यहाँ पर मेरा एक कप मैंगो पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। मैंगो पेस्ट को कंटेनर में करने के बाद अब मैं इस पेस्ट को फ्रीजर में पूरी तरीके से सेट होने के लिए रखूँगी। जिस तरीके से आइसक्रीम को फ्रीजर में रखकर सेट किया जाता है, उसी तरीके से इस मैंगो पेस्ट को फ्रीजर में रखकर सेट करना है। मैंगो पेस्ट के फ्रीजर में सेट हो जाने के बाद आपको जब भी मैंगो शेक बनाना हो, फ्रोजन मैंगो पेस्ट से आप पाँच मिनट में ही मैंगो शेक बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप मैंगो पेस्ट को ज़्यादा और स्टोर करने के लिए मैंगो की क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंगो पेस्ट को स्टोर करके रखने के लिए आपका कंटेनर एयर टाइट होना चाहिए। इस मैंगो पेस्ट को आप अपने फ्रीज़र में दो से तीन महीने आसानी से स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आपके फ्रिज की कूलिंग बहुत ही अच्छी है तो आप इसको और भी ज़्यादा समय के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, मैंगो पेस्ट के फ्रीजर में सेट हो जाने के बाद हमारा फ्रोजन मैंगो पेस्ट बनकर तैयार हो गया है।
अब मैं आपको इस फ्रोज़न मैंगो पेस्ट से मैंगो शेक बनाना बताऊंगी। मैंगो शेक बनाने के लिए अब मैं फ्रोज़न मैंगो पेस्ट को मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपने अपने कंटेनर में फ्रोज़न मैंगो पेस्ट की क्वांटिटी ज़्यादा रखी है तो आपको मैंगो शेक बनाने के लिए अपने टेस्ट के हिसाब से फ्रोज़न मैंगो पेस्ट लेना है। फ्रोज़न मैंगो पेस्ट से मैंगो शेक बनाने के लिए अब मैं ले रही हूँ दूध। दूध आपका एकदम ठंडा होना चाहिए। मैंगो शेक में फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ इलायची पाउडर। इलायची पाउडर को आप स्किप भी कर सकते हैं। इलायची पाउडर से मैंगो शेक में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब मैं ले रही हूँ क्रश्ड आइस। आइस आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप आइस क्यूब भी ले सकते हैं। क्रश्ड आइस से मैंगो शेक में अच्छी थिकनेस बनकर आती है। फ्रेंड्स, अब मैं इन सबको आधा से एक मिनट तक मिक्सी में घुमाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड, मिक्सी में घुमाने के बाद हमारा टेस्टी टेस्टी मैंगो शेक बनकर तैयार हो गया है। मैं आपको अपने इस मैंगो शेक की कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ, कितनी ज़्यादा क्रीमी है और कितनी ज़्यादा थिक है। फ्रेंड्स, आपने देख लिया होगा, स्टोर करके रखे गए फ्रोजन मैंगो पेस्ट से आप पाँच मिनट में ही मैंगो शेक बनाकर तैयार कर सकते हैं। बस आपको करना क्या है, आपको अपने मैंगो पेस्ट को फ्रीजर में फ्रीज करने के लिए रखना है। स्टोर करके रखे गए फ्रोजन मैंगो पेस्ट से आप कभी भी अपने गेस्टों के लिए, अपने लिए पाँच मिनट में ही मैंगो शेक बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैंगो शेक को और भी ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर चॉप्ड नट्स। यहाँ पर मैंने काजू बादाम पिस्ते लिए हैं। मैं ले रही हूँ टूटी फ्रूटी। टूटी फ्रूटी से मैंगो शेक पीने में और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। टूटी फ्रूटी और चॉप्ड नट्स को स्पून की सहायता से मैंगो शेक में मिक्स करना है। फ्रेंड्स, आप इसमें सोक, सब्जा सीड्स या फिर मैंगो के पीसीज भी डाल सकते हैं टेस्ट के लिए। आप अपने मैंगो शेक में डिफरेंट फ्लेवर देने के लिए किसी दूसरे फ्रूट्स के छोटे-छोटे पीसीज भी डाल सकते हैं, जैसे बनाना, कीवी, पाइनएप्पल, जो आपके टेस्ट में हो। मैंगो शेक को सर्व करने के लिए मैं ले रही हूँ शेक गिलास। गिलास की डेकोरेशन करने के लिए मैं ले रही हूँ मैंगो सिरप। डेकोरेशन करने के लिए आप क्रश, स्क्वैश, सिरप कुछ भी ले सकते हैं। मैंगो सिरप के कलर को डार्क करने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर आप पाउडर में या फिर लिक्विड में कोई सा भी ले सकते हैं। डाले गए कलर को सिरप में अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा डार्क शेड में मैंगो सिरप बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इस मैंगो सिरप से गिलास के अंदर की साइड चारों तरफ को डेकोरेशन करूंगी। इस तरीके से गिलास की डेकोरेशन में सिरप को यूज करने से हमारा मैंगो शेक और भी ज़्यादा ग्रेसफुल हो जाएगा। गिलास की डेकोरेशन करने के बाद अब मैं अपने इन गिलासों में डाल रही हूँ tasty tasty mango shake. Friends, आपको हमारे मैंगो शेक की कंसिस्टेंसी दिखाई दे रही होगी, हमारा मैंगो शेक कितना ज़्यादा क्रीमी बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, अब मैं शेक के ऊपर गार्निशिंग करने के लिए ले रही हूँ बारीक कटे हुए काजू बादाम पिस्ते। फ्रेंड, गिलास की डेकोरेशन करते समय मेरा यहाँ पर मैंगो सिरप बच गया था। मैं इस मैंगो सिरप से मैंगो शेक के ऊपर एक एक करके छोटे छोटे ड्रॉप रख रही हूँ गार्निशिंग करने के लिए।
मैं अपने मैंगो शेक की गार्निशिंग करने के लिए दोनों गिलासों के ऊपर एक एक चेरी रख रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमारा टेस्टी टेस्टी और प्रीटी प्रीटी गार्निशिंग के साथ फ्रोजन मैंगो शेक बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, बताई गई रेसिपी से फ्रोजन मैंगो पेस्ट से तीन गिलास मैंगो शेक बनकर तैयार होते हैं। अगर आपको हमारे फ्रोजन मैंगो शेक की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी इस रेसिपी को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने अनुभव हमारी इस रेसिपी के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, हमारे फ्रोजन शरबत एंड शेक के कोर्स में फ्रोजन मैंगो शेक की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस कोर्स में एक और न्यू फ्लेवर से बनी रेसिपी हम आपके पास जल्दी ही लेकर आने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.